Hello everyone, welcome back to ARRIVEOnlineclasses। हम लोगों ने Kingdom Animalia के सारे फाइलम्स जो हैं, जिसमें माइनर फाइलम्स और मेजर फाइलम्स मैंने आपको बताया था, हम लोग मेजर फाइलम जो 11 हैं उनको स्टडी कर चुके हैं, जिसमें से chordata जो सबसे मोस्ट एडवांस फाइलम है उसकी क्लासेस हमें रह गई थी करने को, वो मैंने आज आपको करवानी है। Kingdom Animalia जब भी हम बात करते हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की, एज वेल एज हम बात करते हैं बोर्ड एग्ज़ाम्स की, तो ये जो चैप्टर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। एक तो ये बड़ा चैप्टर लगता है स्टूडेंट्स को, क्योंकि इसमें बहुत सारी न्यू टर्म्स होती हैं, बहुत सारी इसमें फाइलम्स हैं। मैंने बताया था आपको कि टोटल फाइलम्स का नंबर 35 होता है, बट इनमें से 11 फाइलम्स को हम पढ़ते हैं जो कि मेजर फाइलम्स हैं, और बाकी कुछ फाइलम्स के रिकॉर्ड्स वगैरह, फॉसिल रिकॉर्ड वगैरह नहीं है, जिसकी वजह से उनको हम अभी माइनर जो फाइलम है उस ग्रुप में रखते हैं। हम एनिमल किंगडम में सारी ये डिटेल्स कर चुके हैं, नोट्स फॉर्म में आपको अवेलेबल है, आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो Kingdom Animalia की। इसके बाद आज हम मेनली बात करने वाले हैं, और मैंने आपको कहा था, मैंने लास्ट वीडियो में जो एनिमल किंगडम में वीडियो डाला है उसमें मैंने ये इस तरीके का, ये तो एनसीईआरटी में गिवन फ्लो चार्ट है, मैंने इसी फ्लो चार्ट को थोड़ा सा मॉडिफाई करके खुद प्रिपेयर करके आपको दिया है ताकि आप उसको ईजिली लर्न कर सकें, और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, chordata, हम Phylum Chordata पे आ रहे हैं क्योंकि chordata की भी हम कुछ चीज़ें कर चुके हैं। क्यों chordata एडवांस है, क्या उसके मेन फीचर है, आज हम क्लासेस डिस्कस करेंगे। क्लासेस से पहले जितना भी मटेरियल है चैप्टर का वो सारा का सारा हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो chordata है या उससे जो लोअर ऑर्गेनिज्म है, जितने भी फाइलम मैंने आपको करवाए हैं, मैंने आपको कहा था उसमें जो हाईलाइटेड लाइंस हैं, हाईलाइटेड वर्ड्स हैं, वो previous year Questions में बार बार पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो उन पे ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। अब ये जो पूरा फ्लो चार्ट है इसमें डिफरेंट क्लासेस हैं, ठीक है। आज हम जो क्लासेस पढ़ने वाले हैं that is Cyclostomata, ठीक है। फिर सुपर क्लास Pisces और टेट्रापोडा सुपर क्लास हैं, इनकी सब क्लासेस हैं कॉन्डिक्थाइस एंड ऑस्टिकथाइस फिशेज, इसमें फिश आती हैं सारी, ये ट्रू फिश है। मैंने आपको बार बार कहा है फॉल्स फिश से भी क्वेश्चंस रहते हैं, जैसे for example hag fish, devil fish किसको बोलते हैं और कौन से फाइलम से बिलोंग करते हैं, तो वो लोअर फाइलम से बिलोंग करते हैं। ट्रू फिश की वैरायटी जो है और बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी होने की वजह से सभी फिश को लर्न करना इम्पॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी एग्जामिनर नहीं पूछेगा और मुश्किल भी हो जाता है उस डाइवर्सिटी को लर्न करना। इसलिए जो फॉल्स फिशेज़ हैं, ठीक है, जो फॉल्स फिशेज़ हैं वो कम हैं, उनको ज़रूर लर्न करने, वहाँ से क्वेश्चन क्योंकि बार बार पूछा जाता है।
और ये तो सबसे मेन क्लासेस हैं, यहाँ से हार्ट वाले क्वेश्चन, कितने चैम्बर्ड हार्ट किस क्लास में है, ये बहुत बार पूछे गए क्वेश्चंस हैं। चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये जो क्लासेस मैं आपको करवाऊंगी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग जो पॉइंट्स हैं वो तो आपको लर्न करने ही हैं, प्लस एडिशनल मैं आपको कुछ एडिशनल पॉइंट्स बताऊंगी, वो भी आपने साथ में लर्न करने हैं, क्योंकि वो आपके लिए अदर रिसोर्सेज से सर्च करके बनाए गए हैं, राइट। फर्स्ट क्लास हेडिंग डालो, साइक्लोस्टोमेटा है। साइक्लोस्टोमेटा जो है ये ऐसे मेंबर्स हैं जो फ़िश की तरह, आप यहाँ देख सकते हो इसमें एनसीईआरटी की बुक में ये पिक्चर दे के रखी हुई है, फ़िश की तरह दिखते हैं देखने में, लेकिन इनका जो माउथ होता है राउंडेड होता है, लेकिन ये अपना जो माउथ है इसको ओपन नहीं कर सकते हैं, इसलिए इनको बोलते हैं एनिमल्स विद लॉक्ड जॉ, ठीक है। ये फ़िश की तरह दिखते हैं, राइट। अब यहाँ पे इम्पॉर्टेंट रहता है कि ये एक्टोपैरासाइट होते हैं ऑन सम फिश, मतलब फिश की बॉडी पे बाहर से प्रेजेंट रहते हैं एज अ पैरासाइट, ठीक है। They have elongated body bearing six to fifteen pair of gill slits. याद रखना कि इसमें ये जो गिल स्लिट्स होती हैं ये कितनी होती हैं, five to sorry six to fifteen pairs होती है, जो कि रेस्पिरेशन के लिए यूज़ होती हैं, ठीक है। Cyclostome have sucking and circular mouth, मैंने बता दिया विदाउट जॉ होता है, ठीक है। ये आप पॉइंट्स लिख लो, ठीक है, माउथ विदाउट जॉ होता है। इसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देती हूँ कि इनकी बॉडी पे स्केल्स नहीं होती है, जैसे फ़िश की बॉडी पे स्केल्स होती हैं, ठीक है, फिश फिश की बॉडी पे इस तरीके से स्केल्स प्रेजेंट होती हैं, इनकी बॉडी पे ये स्केल्स नहीं होती हैं, नो स्केल्स आर देयर, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज्ड होता है। ये मेराइन होते हैं, मतलब ये आ, समंदर में रहते हैं लेकिन माइग्रेट करते हैं फ्रेश वाटर, क्यों? स्पॉनिंग के लिए। ये क्या होता है, ये प्रोसेस होता है जब एग ले करने के लिए वो फ्रेश वाटर में जाते हैं, ठीक है। और अब ये माइग्रेट कर रहे हैं, ठीक है, फ्रेश वाटर को जा रहे हैं अपने एग ले करने के लिए। इस तरीके की माइग्रेशन को हम बोलते हैं, ये टर्म लिख लो आप, एनसीईआरटी में नहीं है, anadromous, anadromous type of migration, right. इसके बाद जो लार्वा वहाँ पे उनका डेवलप करता है वो उसमें मेटामॉर्फोसिस होती है, मतलब वो पूरे उसमें बॉडी के जो ऑर्गन स्ट्रक्चर है वो ग्रो करते हैं और अडल्ट बॉडी वापस से कहाँ आ जाती है, मैराइन हैबिटेट में आ जाती है, ठीक है। इसके आपको एग्जाम्पल देखने हैं, मैक्सिन, इसका एग्जाम्पल हैगफिश पूछा गया है। ये क्या है, ट्रूफिश नहीं है, ये साइक्लोस्टोमेटा का मेंबर है। मैंने फॉल्स फिश वाले वीडियो में भी आपको ये करवाया हुआ है। क्लास कॉन्ड्रिक्थाइस हम करेंगे अब इसके बाद, ठीक है। अब जो सुपर क्लास Pisces है, ठीक है, Pisces से डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं। Pisces में सब क्लासेस आती हैं, मतलब Pisces में क्या होता है, सारी की सारी दुनिया में जितनी भी फिश हैं वो सारी Pisces में आती हैं। यूजुअली Pisces से मोस्ट कॉमन क्वेश्चन क्या रहता है कि इसका हार्ट कितने चैम्बर्ड होता है, तो टू चैम्बर्ड हार्ट होता है फिश का। ये बहुत कॉमन क्वेश्चन रहता है। और जो फिश है, ठीक है, फिश किस तरीके का एनिमल है, तो फिश क्या है आपका, एक वीवीपेरस एनिमल है, ठीक है, वीवीपेरस एनिमल है। वीवीपेरस और ओविपेरस पे भी मैं ट्रिक, ट्रिक वाली वीडियो डाल चुकी हूँ। वीवीपेरस वो एनिमल्स होते हैं जो बच्चों को बर्थ देते हैं, राइट। अब एनसीईआरटी के फीचर्स की बात करें तो ऑब्वियसली मेराइन होती हैं ये फिश, ठीक है, फ्रेश वाटर नहीं होती हैं। फ्रेश वाटर जैसे नदी वगैरह होती है या फिर जहाँ पे फ्रेश वाटर आता रहता है वहाँ पे ये नहीं होते हैं। मेराइन होती हैं ये फिशेस, स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है ऐसे, ठीक है, स्ट्रीमलाइन बॉडी इनकी होती है। और कार्टिलेजिनस मेन फीचर, एक तो ये जो कॉन्ड्रिक्थाइस फिश होती है, कॉन्ड्रॉन वर्ड का मतलब ही होता है कार्टिलेज की। इनका जो एंडोस्केलेटन है, ठीक है, जो बॉडी के अंदर स्केलेटन होता है उसको एंडोस्केलेटन बोलते हैं। एंडोस्केलेटन इनका मेडअप ऑफ होता है कार्टिलेज से, ओके। तो ये मेन फीचर है इसका। माउथ वाला फीचर भी मेन है। दोनों के कंपैरिजन करते हैं जब हम बोनी फिश और कार्टिलेजिनस फिश को कंपैरिजन करते हैं, जो दूसरी क्लास है, तो इन्हीं बेसिस पे माउथ कैसा है, उनके जो आपका एंडोस्केलेटन कैसा है, ऑपरक्यूलम है या नहीं, ये मेन फीचर है। तो माउथ वेंट्रल साइड पे है, आप इस पिक्चर में देख सकते हो, ठीक है, यहाँ नीचे वाली साइड पे यहाँ पे आपको माउथ दिख रहा है, तो माउथ वेंट्रल पोजीशन पे होता है इनका। Notochord, notochord throughout life persist करती है, ठीक है। गिल्स जो हैं विदाउट ऑपरक्यूलम होते हैं। ऑपरक्यूलम क्या होता है, जिसे ये कोई फिश है, ठीक है, मान लो इसकी ये गिल्स हैं, इन गिल्स के ऊपर ढक्कन की तरह एक स्ट्रक्चर लगा होता है जो इन गिल स्लिट्स को कवर करता है, बंद करता है, उसको हम ऑपरक्यूलम कहते हैं। तो याद रखना है, जो कार्टिलेजिनस फिशेज हैं, कॉन्ड्रिक्थाइस फिशेज हैं, उसमें ऑपरक्यूलम नहीं होता है, ओके। प्लिकॉइड स्केल्स होती हैं इनमें। प्लिकॉइड स्केल्स क्या होती है, फिश में दो तरह की स्केल्स होती है, एक जो आप इस क्लास में पढ़ते हैं, ठीक है, प्लेकॉइड स्केल्स होती है। ये कैसी होती है, जैसे मान लो ये कोई फिश का सरफेस है, इस पर ऐसे पॉइंटेड पॉइंटेड सी होंगी इस तरीके से, ठीक है, नोकीली होंगी ये, ठीक है। दूसरी जो कुछ फिश में होती है वो ऐसे सर्कुलर होती है, ठीक है, इस तरीके से, तो दूसरी क्लास में होती है, वहाँ पढ़ेंगे। तो आप इस पिक्चर में भी देख सकते हो कि इस तरीके की स्केल्स जो है वहाँ पे प्रेजेंट होती है। इसके बाद इनकी जो जॉ होती है बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। शार्क यहाँ पे एक बार पकड़ लिया अगर इन्होंने तो फिर बहुत छोड़ेंगे नहीं, इतना स्ट्रॉन्ग जॉ इनका होता है, राइट। और इसमें एब्सेंस ऑफ एयर ब्लैडर, मतलब इनकी बॉडी में एयर ब्लैडर्स नहीं होते हैं।
अगर मान लो इनकी बॉडी में एयर ब्लैडर्स नहीं है, फिश में एयर ब्लैडर जो है वो नहीं है, तो इनकी बॉडी के अंदर मतलब एयर नहीं है। अगर एयर नहीं है तो ये इनका बॉडी जो है वो डूब जाती है, इसलिए कॉन्टीन्यूसली इनको स्विम करना पड़ता है। कुछ आप फिश देखोगे एक जगह खड़ी रहती है, वो क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी में एयर ब्लैडर्स होते हैं जो कि बायोन्सी को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो याद रखना है आपने। तो ये मेन सारे मेन फीचर्स हैं, इन्हीं के बेसिस पे बोनी फिश और कार्टिलेजिनस फिश को अलग अलग कैटेगरी में रखा जाता है, ठीक है। मैं बार बार कह रही हूँ, स्केल वाला, फिर इनका जो जॉ है वेंट्रल होता है, दोबारा मैं बता दूँ एयर ब्लैडर्स होते हैं, ऑपरक्यूलम नहीं होता है, और ये कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन इनका होता है, ये मेन फीचर है, ओके। चलिए इसके बाद ये चीज़ें मैंने आपको बता दी कि टू चैम्बर्ड हार्ट ही होगा, जिसमें से एक क्या होता है ऑरिकल होता है और दूसरा वेंट्रिकल होता है। अब यहाँ पे ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स भी होते हैं कुछ में, इलेक्ट्रिक ऑर्गन जैसे यहाँ पे एग्जांपल आपको याद रखना है, एनसीईआरटी में गिवन है। टॉर्पेडो जो फिश है वो इलेक्ट्रिक शॉक देती है आपको, और पॉइजनस जो फिश है वो ट्राइगॉन आपको याद रखना है, विच इज़ इंपॉर्टेंट. एनसीईआरटी के मैंने बार बार कहती हूँ कि एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और एग्जाम्पल मैक्सिमम टाइम एनसीईआरटी के ही ये उठाते हैं। कोल्ड ब्लडेड होते हैं फिश, क्या होते हैं? Cold blooded. कोल्ड ब्लडेड ऐसे एनिमल्स होते हैं जो अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर सकते। जैसे मान लो ह्यूमन बींग्स हैं, अगर हम सर्दी वाले एरिया में चला जाए तो हम वहाँ पे एडजस्ट हो जाएंगे, हम गर्मी वाले एरिया में रहेंगे हम एडजस्ट कर लेंगे। लेकिन कुछ एनिमल ऐसे होते हैं अगर उन्हें बहुत ज़्यादा बॉडी टेम्परेचर से बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर या बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर मिल जाता है तो वो मर जाते हैं। ऐसे एनिमल्स को हम कोल्ड ब्लडेड बोलते हैं। और इन एनिमल्स के लिए अदर टर्म भी आपको याद रखनी है क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है, पोइकिलोथर्मस, और इनको जो है एक्टोथर्मल भी बोलते हैं, तो ये टर्म भी <clears throat> आप लिख लीजिए, राइट, एक्टोथर्मल। इसके बाद वही चीज़ है कि they lack, they lack the capacity to regulate their body temperature, क्योंकि वो कोल्ड ब्लडेड हैं, ठीक है। सेक्सेस आर सेपरेट, मतलब मेल एंड फीमेल बॉडी दोनों अलग अलग होती हैं। और इसमें आपको डॉग फिश वाला एग्जाम्पल याद रखना है। डॉग फिश जो है वो ट्रू फिश है, ठीक है, और इसको डॉग फिश को ही जो है वो इंडियन शार्क भी बोलते हैं, ठीक है, ये भी आप लिख सकते हो, इंडियन शार्क बोलते हैं। सॉ फिश आरी होती है ना, आरी जो पेड़ वगैरह काटने के लिए उसको सॉ बोलते हैं ना, वो उसकी तरह दिखने वाली फिश जो है, ये एग्जाम्पल भी आपको याद रखना है। स्टिंग रे, ये तो मैंने बताया ही आपको कि ट्राइगॉन क्या, जिस तरीके से आपको डंग लगता है ना कोई, वैसे उस तरीके से स्टिंग कर सकती है ये, इसलिए इसका नाम ही ऐसा रखा हुआ है। नेक्स्ट क्लास अब बात करते हैं हम Pisces क्लास की दूसरी class, that is Osteichthyes fishes, which means ये क्या है, बोनी फिशेस हैं। इनमें जो एंडोस्केलेटन है वो बोन्स का होगा। तो जो करेक्टर हमने पिछली क्लास में किए उससे सारे अपोजिट इसमें होंगे, ठीक है। पहली बात, ये फ्रेश वाटर और मेराइन, ये समंदर में भी होती हैं, आप नदियों में फ्रेश वाटर जहाँ आता है वहाँ पे भी ये प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। स्ट्रीमलाइन बॉडी उनकी भी थी, इनकी भी। अब इनका जो माउथ है वो टर्मिनल होता है, जैसे मैं आपको इस पिक्चर में दिखाऊँ, एज यू कैन सी इनका माउथ जो है सामने होता है, ठीक है, सामने रहता है। इसके बाद इनका जो फोर पेयर्स ऑफ गिल्स होते हैं, इसमें कितने पेयर्स ऑफ गिल होते हैं? फोर पेयर्स ऑफ गिल। और मैंने साइक्लोस्टोमेटा में कितने बताए आपको? Six to fifteen pairs of gills. अब जो आपकी कार्टिलेजिनस फिश थी उसमें ऑपरक्यूलम नहीं था, इसमें ऑपरक्यूलम है जो कि आपकी गिल स्लिट्स को कवर करके रखता है। वैसे ही इनकी बॉडी पे क्या सर्कुलर स्केल्स, मैंने बोला ये मान लो बॉडी है, इस पे ऐसे सर्कुलर आप यहाँ पे भी देख सकते हो, इस तरीके की स्केल्स प्रेजेंट होती है। इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? साइक्लॉइड या टिनॉइड स्केल्स बोलते हैं। एयर ब्लैडर्स इनमें होंगे, इसलिए ये बायोन्सी को रेगुलेट कर सकती हैं। मतलब बायोन्सी वही कि जो फोर्स लगता है पानी के अंदर, जो फोर्स लगता है, ठीक है, उसी को बायोन्सी बोलते हैं, उसको रेगुलेट कर सकते हैं। और ये डूबती नहीं है, एक जगह खड़ी हो जाएंगे ना फिर भी डूबती नहीं है। हार्ट कैसा होता है? टू चैम्बर्ड होता है, ठीक है, कोई भी फिश होगी उसका टू चैम्बर्ड ही होगा। ये भी कोल्ड ब्लडेड होते हैं और सेक्सेस इसके भी सेपरेट होते हैं। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है, विच मीन्स बॉडी के बाहर होती है फर्टिलाइजेशन। मोस्टली ओवीपेरस होते हैं, मतलब ओवा मतलब एग लेइंग होते हैं, ठीक है। और डेवलपमेंट डायरेक्ट होती है, नो लार्वल स्टेजेस है। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब रहता है, डायरेक्ट मतलब जब लार्वा जो है वो नहीं बनेगा, अगर लार्वा बनेगा फिर लार्वा से अडल्ट बॉडी बनेगी, तो इसको हम इनडायरेक्ट डेवलपमेंट बोलते हैं, ठीक है। आपको एग्जाम्पल तो देखना ही है, कोई भी एग्जाम्पल पूछ लेते हैं, यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लो, इनको लर्न करो, which is very very important, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्लास amphibia. अब amphibia में आपके फ्रॉग भाई साहब आ जाते हैं। ये जो फ्रॉग है, फ्रॉग का क्योंकि क्या होता है, एक फाइलम से एक ऐसा मेंबर होता है कि उसका नाम लिया, जैसे एम्फीबियन का नाम लिया तो आपके माइंड में फ्रॉग सबसे पहले आता है, ठीक है। तो फ्रॉग इसमें आते हैं और फ्रॉग की भी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं, जैसे टोड भी फ्रॉग की तरह लगता है, है ना। पहली बात, amphibia जो वर्ड है उसका मतलब क्या होता है, एम्फी मतलब ड्यूल, बायोज मतलब लाइफ, बोथ टाइप की लाइफ कैसी, मतलब पानी में भी रहने वाली लाइफ और अर्थ सरफेस पे भी रहने वाली लाइफ, दोनों को ये जो है वो गो थ्रू करता है, इसीलिए इनको amphibia. amphibia वो होते हैं जो पानी और लैंड सरफेस दोनों पे रहेंगे, ठीक है। तो जैसे क्वेश्चन प्लांट किंगडम से भी आता है कि which plant group is known as amphibians of plant kingdom, तो ब्रायोफाइट्स को बोलते हैं, राइट।
अब ये एक्वेटिक वाटर में रहते हैं और टेरेस्ट्रियल हैबिटेट पे भी रहते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था हैबिटेट वर्ड का मतलब रहता है कि घर उसका जहाँ पे वो रहता है और अपनी सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी करता है। टू पेयर्स ऑफ लिम्ब होते हैं, लिम्स मतलब हाथ पाँव, एक पेयर आगे होता है और एक पेयर पीछे होता है, इसलिए टू पेयर्स ऑफ लिम्ब हो गए इसके। अब इसकी स्किन जो है मॉइस्ट होती है, स्केल्स नहीं होती हैं, लिख लीजिए। और ये आपको याद रखना है टिम्पैनम जो है इसके ईयर को रिप्रेजेंट करता है, बाहर से इसके ईयर नहीं दिखाई देता लेकिन अंदर टिम्पैनम जो है वो प्रेजेंट होता है जो इसके ईयर को रिप्रेजेंट करता है। ओके, यहाँ पे अब अगर मैं और, और फीचर्स बताऊँ, जैसे एक तो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ये भी क्या है कोल्ड, अभी तक जितने भी हमने क्लास किए वो सब कोल्ड ब्लडेड हैं। हम्म, अब देखिए और इसकी चीज़ें क्या पूछी जाती है, इसकी बॉडी पूछी जाती है। एक तो इसका हेड होता है और पीछे वाला रीजन ट्रंक होता है, दो ही पार्ट्स में डिवाइडेड होती है। इसकी रेस्पिरेशन वाला क्वेश्चन पूछते हैं कि इसकी रेस्पिरेशन जो है वो स्किन से भी होती है और इसकी लंग्स से भी होती है। स्टूडेंट, रेस्पिरेशन अगर स्किन से होती है उस तरह की रेस्पिरेशन को हम बोलते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, और अगर लंग्स से जो रेस्पिरेशन होती है उसको हम बोलते हैं pulmonary respiration. Cutaneous respiration and pulmonary respiration, आप ये वर्ड दोनों नोट कीजिए क्योंकि ये पूछे गए क्वेश्चंस हैं। रेस्पिरेशन वाला चैप्टर जो मैंने क्लास +1 की प्लेलिस्ट ह्यूमन फिजियोलॉजी में मैंने पढ़ाया, वो पूरे चैप्टर में कंसाइज्ड नोट्स हैं और वो आधे घंटे की तकरीबन वीडियो है, विच इज़ इम्पॉर्टेंट. सारा रेस्पिरेशन का जो एक बोलते हैं ना निचोड़ है वो उसको उसमें आपको मिलेगा, वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। चलिए आगे और क्या पूछते हैं, एक टेडपोल लार्वा पूछते हैं कि टेडपोल लार्वा किस में होता है, तो ये फ्रॉग का लार्वा होता है, एम्फीबियन लार्वा होता है। और ये कैसे एनिमल है, यूरियोटेलिक एनिमल्स हैं। यूरियोटेलिक एनिमल्स क्या होते हैं, ऐसे एनिमल जो अपने एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट में यूरिया स्क्रीट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कॉमन नेम आपको याद रखने हैं, राना टिग्राना का, बफो टोड को बोलते हैं, हाइला जो ट्री पे फ्रॉग रहता है, ठीक है। एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ, इनके जो लिम्स होते हैं, ये लिम्स होते हैं, ये ऐसे पांच भागों में डिवाइडेड होते हैं। ऐसे लिम्स को हम बोलते हैं, नोट कर लीजिए, पेंटाडेक्टाइल, पेंटाडेक्टाइल लिम्स, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है इसलिए यहाँ पे आप नोट कर लीजिए इसको, ठीक है। अब एक और मैं आपको इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताती हूँ, ये जो एम्फीबियंस हैं इनको कंसीडर किया जाता है फर्स्ट टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट, ठीक है, फर्स्ट टेरेस्ट्रियल वर्टिब्रेट।
लेकिन first terrestrial true vertebrate reptiles को बोलते हैं। इनको ट्रू जो एंसेस्टर्स हैं, मतलब ये कनेक्शन शो करते हैं। जैसे एम्फीबियन जो है वो फर्स्ट टेरेस्ट्रियल vertebrates टेम्पररी बोलते हैं इनको। क्यों? क्योंकि ये पानी में भी बार बार चले जाते हैं, ठीक है। ट्रू vertebrates जो है वो टेरेस्ट्रियल, फिर हमने रेप्टाइल्स को कंसीडर किया है, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखें। नेक्स्ट नेक्स्ट आपके आ जाते हैं, ये है रेप्टाइल्स, ठीक है। रेंगने वाले, क्रॉल करते हैं, क्रीप करते हैं, ऐसे एनिमल्स वो सारे आ जाते हैं आपके रेप्टाइल में। रेप्टाइल्स से एक तो क्रोकोडाइल वाला क्वेश्चन पूछते हैं कि इसका, वैसे रेप्टाइल्स का जो हार्ट है वो थ्री चैम्बर्ड होता है, एम्फीबियंस का भी थ्री चैम्बर्ड होता है, लेकिन ये जो क्रोकोडाइल है इसका फोर चैम्बर्ड होता है, ठीक है। वैसे ही एक्सेप्शन ऑफ हार्ट में पूछ लेते हैं कई बार, कॉकरोच का हार्ट थर्टीन चैम्बर्ड होता है, ठीक है। इसके बाद के इससे स्नेक से भी क्वेश्चन पूछते हैं, मैंने आगे आपको मैं बताऊंगी, ठीक है। जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो भी मैं आपको साथ के साथ बताऊंगी। अब यहाँ पे देखो रेप्टीलिया क्लास में आते हैं, नाम से ही पता लग रहा है रेप्टीलिया, रेप्टाइल्स क्रीप करके चलते हैं, ठीक है। लोकोमोशन, इनका मोड ऑफ लोकोमोशन यही होता है, ओके। इसके बाद ये मोस्टली टेरिस्ट्रियल होते हैं, रेयरली ये पानी में रहते हैं, अदरवाइज़ ये लैंड सरफेस पे रहना पसंद करते हैं, ठीक है। इनकी स्किन जो है वो ड्राई होती है और कोर्निफाइड होती है। कोर्निफाइड मतलब कि ये आउटर मोस्ट लेयर होती है एपिडर्मिस की, जो कि डेड होती है, ठीक है। इसीलिए बाहर से अगर आप मगरमच्छ देखोगे या कोई लिजार्ड देखोगे, उसके बाहर का बॉडी सरफेस मोस्टली डेड रहता है, ठीक है। इसके बाद आपको याद रखना है यहाँ पे भी टिम्पैनम, जैसे हमने एम्फीबियन में किया कि टिम्पैनम रिप्रेजेंट करता है ईयर को, इसमें भी टिम्पैनम होता है। हम बोलते हैं सांप के कान नहीं होते, लेकिन इंटरनल टिम्पैनम वहाँ प्रेजेंट होता है। लिम्स जो हैं टू पेयर्स होते हैं यूजुअली, ठीक है। हार्ट इसका थ्री चैम्बर्ड होता है, फोर चैम्बर्ड क्रोकोडाइल में मैंने आपको अभी बता दिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है ये कैसे हैं, कोल्ड ब्लडेड, जिसको हम और क्या बोलते हैं, पोकिलियोथर्म्स और एक्टोथर्मल एनिमल्स, ठीक है। मैंने आपको अभी रिसेंट बताया ये चीज़, ओके। इसके बाद मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन बता देती हूँ जो पूछे जाते हैं कि एक तो जो स्नेक्स होते हैं और लिजार्ड होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं कि ये क्या करते हैं। अब आपने सुन रखा होगा कॉमन कि स्नेक अपनी स्किन जो है वो शेड कर देते हैं, छोड़ देते हैं। कई बार गांव के लोगों को, कई बार जहाँ घास काटने जाते हैं वहाँ पे मिलती भी है, ठीक है, मुझे भी एक दो बार मिली है। तो वो एक्चुअली उनकी स्किन नहीं होती है, वो उनकी बॉडी की स्केल्स होती हैं। ये शेड ऑफ क्या करते हैं, स्केल्स नॉट स्किन, ये चीज़ ध्यान रखिए। सेकंड क्वेश्चन मैं आपको यहाँ से बता देती हूँ जो इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं कि ये कैसे एनिमल हैं, यूरिकोटेलिक हैं।
यूरिकोटेलिक। ऐसे एनिमल जो अपना एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या एक्सक्रीट करते हैं, यूरिक एसिड, ठीक है, यूरिक एसिड एक्सक्रीट करते हैं। एक्सक्रीशन वाले जो चैप्टर है ह्यूमन फिजियोलॉजी Class +1, उसमें मैंने सारी ये टर्म्स डिस्कस की हुई हैं क्योंकि वहाँ पे एक्सक्रीटरी सिस्टम का पूरा डिटेल है। इसके बाद मैंने बोला है कि इनको true, first true, first true, uh, terrestrial vertebrates बोलते हैं। टेरिस्ट्रियल नोट कर लीजिए, टेरिस्ट्रियल vertebrates इनको बोलते हैं। किसको? रेप्टाइल्स को। अब इनके जो एग होते हैं, एक तो ये एग लेइंग होते हैं तो इनको हम क्या बोलेंगे, ओवीपेरस एनिमल्स बोलेंगे, ठीक है। अब इनके जो एग होते हैं स्पेशल टाइप के होते हैं, आप नोट कर लीजिए, क्लोडोइक एग्स होते हैं। ये ऐसे एग होते हैं जिनकी कवरिंग हार्ड रहती है और उनमें एक्सचेंज ऑफ गैसेस नहीं हो सकता है। इनकी जो मेम्ब्रेन है उस पर काफ़ी ज़्यादा हार्ड जो है वो शेल होता है। जो नॉर्मल एग हम देखते हैं वो इसी तरह के एग्स होते हैं। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर लीजिए। एक और यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है, स्टडी ऑफ रेप्टाइल, ये पूछा गया क्वेश्चन है इसलिए मैंने आपको बता रही हूँ। स्टडी ऑफ रेप्टाइल को हम क्या बोलते हैं, हर्पेटोलॉजी, हर्पेटोलॉजी, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नोट कर लीजिए। नेक्स्ट चलते हैं, किंग कोबरा का क्वेश्चन भी मैं आपको बता देती हूँ, वो भी क्वेश्चन पूछा जाता है। एक तो किंग कोबरा है, जो कोबरा होता है ना स्नेक, वो अपना नेस्ट बनाता है, खुद घोंसला बनाता है। एकमात्र ऐसा सांप जो अपना घोंसला बनाता है वो कोबरा है, ठीक है। और ये जो रेप्टाइल्स हैं, आपको पता है जो ह्यूमन बींग्स हैं वो मैमल से बिलोंग करते हैं। मैमल क्लास हम आगे पढ़ेंगे। हमारे अंदर रिब्स होती हैं, पसलियाँ जिसको हम बोलते हैं, जो चेस्ट रीजन में प्रेजेंट होती हैं हड्डियाँ। तो रेप्टाइल्स पहले ऐसे एनिमल हैं जिनके पास रिब्स हैं, ठीक है। जैसे हम ये क्लासेस पढ़ रहे हैं ना, सबसे पहले साइक्लोस्टोमेटा, फिर Pisces आ रही है, फिर आपकी एम्फीबियन, फिर रेप्टाइल, एव, मैमल, इस तरीके से ही इनकी इवोल्यूशन हुई है। पहले ये आए हैं, फिर ये, फिर ये, फिर ये, इस तरीके से। तो रिब्स सबसे पहले किस में बनी है, रेप्टाइल्स में बनी है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिए। अब पूरे जो स्नेक हैं उनमें से सिर्फ 10% सिर्फ स्नेक ऐसे होते हैं जो पॉइजनस होते हैं, बाकी पॉइजनस नहीं होते हैं। ये जो स्नेक्स हैं, रेप्टाइल्स मैंने बताया कि एग ले करते हैं इसलिए उनको ओवीपेरस बोलते हैं। लेकिन कुछ एक ऐसे स्नेक भी होते हैं जो बच्चे को डायरेक्टली बर्थ देते हैं, उनको विविपेरस स्नेक्स बोलते हैं। लार्जेस्ट स्नेक कौन सा है? एनाकोंडा है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आया हुआ था टेट में और वहाँ पे ऑप्शन में पाइथन भी था और कुछ बच्चे पाइथन करके आ गए थे, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट जो क्लास है वो करते हैं, that is aves.
aves क्लास। अब ध्यान रखना, जैसे मैंने Pisces में बताया कि सारी की सारी ट्रू फिश उसमें आते हैं, वैसे ही aves में सारे के सारे बर्ड्स आते हैं। तो अब अगर मान लो कोई बच्चा बोर्ड के लिए तैयारी कर रहा है, उसको कोई फीचर्स याद नहीं आ रहे aves के, लेकिन उसको इतना पता है कि इसमें बर्ड्स आते हैं, तो आप बर्ड की पिक्चर माइंड में आएगी तो सारे फीचर्स उसके जो जो आपको दिख रहे हैं उसको आप लिख सकते हो। जैसे सबसे मेन इसका फीचर होता है फीदर, पंख। इसके जो बॉडी पे बहुत सारे फीदर्स होते हैं और जो कि इनको हेल्प करते हैं फ्लाई करने पे। कुछ ऐसे बर्ड्स भी होते हैं जो फ्लाइटलेस होते हैं, उड़ नहीं सकते, जैसे कि ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच से क्वेश्चन पूछते हैं कि ऑस्ट्रिच की जो एग होता है, ठीक है, एग जो है वो पहले जब तक उसमें फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है तब तक वो यूनिसेलुलर होता है, इसलिए लार्जेस्ट सेल किसका होता है, ऑस्ट्रिच एग का ही होता है, ठीक है। इसके बाद आपको पता है बीक होती है बर्ड्स के पास और फोर लिम्स। देखो फोर लिम्स क्या होती हैं। अब हाथ और पाँव, जो हमारे हाथ हाथ है ना, मतलब बाजुएं हैं, वो फोर लिम्स होती हैं, और जो हमारे टांगे हैं, पाँव हैं, वो हाइंड लिम्स होती हैं। तो इनकी जो फोर लिम्स हैं वो मॉडिफाई हो गई होती है, विंग्स में, पंख में बदल चुकी होती हैं। अब ये मॉडिफाइड होते हैं इनके हाइंड लिम्स, जो पीछे वाले इनके पाँव रहते हैं, मतलब वो मॉडिफाइड होते हैं वॉकिंग, स्विमिंग, ठीक है, क्लास्पिंग करने के लिए, और बहुत सारी जो इनकी एक्टिविटीज़ होती है उसमें इन्वॉल्व वो होते हैं। अब इनकी बॉडी पे कोई ग्लैंड नहीं होती है एक्सेप्ट ऑयल ग्लैंड। याद रखना है कि सिर्फ बर्ड की बॉडी पे सिर्फ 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 ऑयल ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है, वो भी इनके कहाँ पे, बेस ऑफ टेल पे, ठीक है। अगर इनकी बोन्स की बात करें, इनका जो एंडोस्केलेटन है, बॉडी के अंदर का जो स्केलेटन है वो बोन्स से बना होता है, लेकिन इनकी जो बोन्स होती हैं वो हॉलो होती हैं ताकि वो भारी ना हो और वो उनको उड़ने में हेल्प करें। इनकी बोन्स में एयर कैविटी भी होती है। क्या होता है, एयर कैविटी होती है, यहाँ लिख रखा है। इसलिए जिन बोन्स में एयर कैविटी होती है उनको हम न्यूमैटिक बोन्स बोलते हैं, ठीक है। ये वर्ड यहाँ पे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद अभी तक हमने जितने भी एनिमल्स किए वो सारे कोल्ड ब्लडेड किए, तो आपको ध्यान में रखना है सिर्फ बर्ड्स और मैमल्स ही जो है वो आपके वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये कैसे हैं, वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं, जिसको होम्योथर्मस या एंडोथर्मल एनिमल्स बोलते हैं। ये टर्म्स बार बार पूछी गई हैं, इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंट पेपर में मैं इसको देख रही थी क्वेश्चन को, ठीक है, ओके। अब <clears throat> वार्म ब्लडेड ऐसे हो, एनिमल्स होते हैं जो अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया। फर्टिलाइजेशन इनकी इंटरनल होती है, मतलब बॉडी के अंदर होती हैं। और ये कैसे एनिमल हैं, यूरिकोटैलिक हैं। अभी मैंने बताया कि जो uric acid as a excretory product जो है अपने बॉडी से बाहर निकालते हैं उनको यूरिकोटैलिक बोलते हैं। एक और क्वेश्चन यहाँ पे कॉमन रहता है कि बर्ड्स की aves क्लास के मेंबर्स की ट्राई लोब्ड जो है वो किडनी होती है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, ठीक है। और आपको पता ही है जो बर्ड्स है एक जगह से दूसरी जगह कुछ सीजनल वेरिएशंस के लिए चले जाते हैं, ठीक है। जब जो है मौसम चेंज होता है तो उसको जो है बर्ड माइग्रेशन बोलते हैं, और वो इसीलिए इस मेंबर जो aves के मेंबर है वो माइग्रेशन शो करते हैं। स्टूडेंट्स, एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, जो ये बर्ड्स हैं ये रेस्पिरेशन के लिए लंग्स का इस्तेमाल करते हैं, और लंग्स से होने वाली रेस्पिरेशन को हम क्या कहते हैं, पल्मोनरी रेस्पिरेशन कहते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे कि ये जो बर्ड्स हैं इनकी बॉडी अडेप्टेड होती है, मॉडिफाइड होती है उड़ने के लिए। तो कुछ ऐसे फीचर जो इनको उड़ने में मदद करते हैं वो कौन-कौन से? पहली बात, इनकी जो बॉडी है that is streamlined body, ठीक है, स्ट्रीम्ड लाइन बॉडी। दूसरा, प्रेजेंस ऑफ विंग्स, विंग्स हैं इनमें, ठीक है। फ्लाइट मसल्स होती हैं इनमें, कैसी फ्लाइट मसल्स होती हैं। इसके बाद इनकी हॉलो जो है वो बोन्स होती हैं। हाई मेटाबॉलिक रेट होता है इनका, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट फीचर है, हाई मेटाबॉलिक रेट। अब भाई इससे हाई मेटाबॉलिक रेट इनको कैसे उड़ने में मदद करेगा? क्यों हाई मेटाबॉलिक रेट होगा तो क्या होगा, वहाँ पे हाई रेस्पिरेशन होगा। हाई रेस्पिरेशन होगा, आपको पता है रेस्पिरेशन एक ऐसा प्रोसेस है जो हमें एनर्जी देता है, इसलिए हाई एनर्जी मिलेगी और दूर तक उड़ पाएंगे ये, ठीक है। कंफ्यूज होता है कई स्टूडेंट्स को कि हमें एनर्जी खाने से मिलती है, फूड से मिलती है। नहीं, फूड जब तक फूड की ऑक्सीडेशन नहीं होगी by the process of respiration तब तक आपको एनर्जी नहीं मिलेगी। इसलिए एनर्जी आपको जो रेस्पिरेशन, जो आपकी सेलुलर रेस्पिरेशन है ना, तब वहाँ पे आपको एनर्जी मिलती है। सांस लेने से एनर्जी नहीं मिल रही, सांस लेने से वो ऑक्सीजन जब तक आपकी सेल्स तक जाके फूड का ऑक्सीडेशन नहीं करेगी तब तक आपको एनर्जी नहीं मिलेगी। ये भी एक डीप कंसेप्ट है, रेस्पिरेशन भी एक डीप कंसेप्ट है, है ना। ओके, एग्जाम्पल मैं यहीं से, क्योंकि आपको लर्न करने पड़ेंगे तो यहीं से आप स्क्रीनशॉट लेके इसका लर्न कर लेना इनको। लास्ट क्लास रहती है अब हमारी ये मैमेलिया, जिसमें हम लोग आते हैं, ठीक है, हम लोग भी इसमें आते हैं। हमारी पिक्चर है नहीं है, हमारी पिक्चर यहाँ पे नहीं लगाई है एनसीईआरटी ने, चलो कोई बात नहीं, खुद को कंसीडर कर लेना। इसमें कंगारू, ठीक है, चमगादड़, ये आपकी व्हेल है, ये सारे इसमें आ जाते हैं। अब मैमेलिया के भी बहुत सारे फीचर्स होते हैं, ठीक है, चलिए वन बाय वन करते हैं। पहली बात, इनकी बॉडी पे हेयर्स होते हैं, ठीक है। बहुत सारे जानवर भी ऐसे होते हैं जैसे टाइगर, लायन, कुत्ता, बिल्ली, ये वो सो बहुत सारे एनिमल जो हमारे आसपास होते हैं, कैटल्स हैं, गोट है, ये सारे के सारे मैमल्स हैं। मैमल्स कैसे पहचानोगे आप कि मैमल्स कौन से एनिमल्स होते हैं? देखो, ऐसे एनिमल्स जिनके पास मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं, क्या बोल रही हूँ मैं, मेमोरी ग्लैंड्स। ये ऐसी ग्लैंड्स होती हैं जो किसी फीमेल में मिल्क प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है। तो ऐसी ग्लैंड जो मतलब ऐसे एनिमल जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं वो सारे के सारे मैमल्स में आते हैं। ये चीज़ आपने, ये इस, ये इसका मेन फीचर है। और एक और मेन फीचर इसका होता है कि बच्चों को जो बर्थ देते हैं दैट इज़ वीवीपेरस, लेकिन और भी वीवीपेरस होते हैं लेकिन मैमरी ग्लैंड्स औरों में नहीं है। एक और फीचर मैं आपको बताऊँ कि हमारा कान है ना, कान के बाहर ऐसे बाहर को जो कान निकला होता है उसको हम पिन्ना बोलते हैं, ठीक है। एक्सटर्नल ईयर को हम पिन्ना बोलते हैं। Presence of pinna is a characteristic feature of mammal, okay. चलिए पहले एनसीईआरटी में देखते हैं कि क्या क्या देके रखा हुआ है। हमारी बॉडी में या मतलब मैमल्स की जो बॉडी है उसमें डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ होते हैं। देखो आगे वाले टीथ जिनको हम इंसीजर कहते हैं वो अलग दिखाई देते हैं, ठीक है। केनाइन अलग दिखाई देते हैं, प्रीमोलर मोलर अलग दिखाई देते हैं, ठीक है, जिनके बेसिस पे डेंटल फॉर्मूला बनता है। डेंटल फार्मूला पे how you can calculate dental formula, Bio booster series में मैं वीडियो करवा चुकी हूँ, ठीक है। और हमारे जो टीथ है कैसे होते हैं, थीकोडॉन्ट होते हैं, मतलब पूरी जॉ में अंदर तक फिक्स हुए होते हैं। ऐसे टीथ को हम थीकोडॉन्ट टाइप ऑफ टीथ बोलते हैं। इस पे भी मैं वीडियो PLUS_ONE BIOLOGY में, ह्यूमन फिजियोलॉजी में करवा चुकी हूँ। हार्ट कैसा होता है, फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। बर्ड्स का जो हार्ट है वो भी फोर चैम्बर्ड होता है। ये क्या है, होम्योथर्मस है, मतलब वार्म ब्लडेड है, मतलब एंडोथर्मल एनिमल्स हैं। रेस्पिरेशन पता ही है हमें लंग्स में। अगर आपको मैमल्स के सारे फीचर लर्न नहीं है ना तो अपने फीचर लिख दो। हमारे रेस्पिरेशन लंग्स के थ्रू होती है। लंग्स के थ्रू होने वाली रेस्पिरेशन को हम क्या बोलते हैं, पल्मोनरी टाइप ऑफ रेस्पिरेशन, ठीक है। इसके बाद विविपेरस है क्योंकि बच्चे को जन्म देते हैं, ठीक है। डेवलपमेंट डायरेक्ट है, नो लार्वल स्टेजेस देयर, इसलिए क्या है, डायरेक्ट डेवलपमेंट है। अब ये बहुत सारे यहाँ पे एग्जाम्पल दे के रखे हुए हैं। इसके बाद मैं आपको एडिशनल क्वेश्चंस यहाँ से करवाऊंगी क्योंकि मैमेलिया से बहुत ज़्यादा एडिशनल क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, विच इज़ इम्पॉर्टेंट। चलिए करते हैं। तो इसके बाद मैं बताती हूँ आपको कि इसमें ट्वेल्व पेयर वाला जो twelve pair of cranial nerve होता है, thirty one pair of spinal nerve होता है मैमेलिया में। ह्यूमंस भी उसी में आते हैं। ह्यूमन का एग्जाम्पल बहुत बार पूछते हैं। साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन यहाँ से पूछते हैं कि जो साउंड हमारी बॉडी में या फिर मैमल्स की बॉडी में प्रोड्यूस करता है वो क्या है, वो लेरिंग्स है, जिसको साउंड बॉक्स भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद पूछते हैं कि जो आरबीसीज है मैमल की वो कैसी हैं, रेड ब्लड सेल्स जो हैं वो कैसी हैं। तो यहाँ से पूछते हैं कि एक तो बाई कनकेव्ड हैं वो, मतलब दोनों साइड से कनकेव शेप की होती है, बाई कनकेव्ड होती है और न्यूक्लिएटेड होती है, ठीक है, न्यूक्लियस उसमें होता है, न्यूक्लिएटेड होती है। इसके बाद ब्रेन से क्वेश्चन पूछते हैं कि जैसे ये ब्रेन है तो ब्रेन के दो भागों को आपस में जो कनेक्शन जोड़ता है उसका नाम पूछते हैं, that is corpus callosum. Question कई बार ये वाला ऐसे भी रहता है, Two hemisphere, one is this, second is this. The structure which join the two hemisphere of brain is known as corpus callosum, ठीक है, ऐसे भी एक क्वेश्चन रहता है। एक और यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है, इन मेल ऑफ मेमेलिया, जो मैमल्स, मैमल्स में मेल होते हैं ना, मेल बॉडी, उसमें जो टेस्टिस होते हैं, ठीक है, जो मेल गैमीट प्रोड्यूस करते हैं, वो सिचुएटेड होते हैं और लोकेटेड होते हैं एक्स्ट्रा एब्डोमिनल रीजन में, ठीक है, एक्स्ट्रा एब्डोमिनल रीजन में वो होते हैं। इसी तरी-, वो टेस्टिस क्या है, बॉल लाइक स्ट्रक्चर जो कि स्क्रोटल सैक में प्रेजेंट होते हैं, वो आपको हैंगिंग दिखाई देते हैं नीचे वाली साइड को, वो जो है वो एक्स्ट्रा एब्डोमिनल रीजन, नीचे वाले रीजन में आ गए होते हैं, ठीक है। ये भी करेक्टरिस्टिक फीचर है मेमेलिया का, राइट। ओके, सो ये इंपॉर्टेंट जो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रखे थे उसमें से मैंने आपको क्वेश्चंस बता दिए। अब ये टेबल है एक एनसीईआरटी में गिवन है, तो इस टेबल में सारी जो फीचर्स है वो कंपैरिजन फॉर्म में देके रखे हुए हैं, आप इसको भी गो थ्रू कर सकते हैं अगर आपके पास एनसीईआरटीज़ हैं, ठीक है। तो इसी के साथ जो ये चैप्टर है वो ख़त्म हो जाता है। इस चैप्टर को हम ऑलमोस्ट सारा कंप्लीट कर चुके हैं। आप Kingdom Animalia प्लेलिस्ट में जाके सारी वीडियोस देख सकते हो, ठीक है, मेरी प्लेलिस्ट में जाके। सो, ये जो क्लासेस है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। Okay, so thank you so much for watching my video. If you like my content, please like, share and subscribe to my channel. Thank you. Bye bye. Have a nice time.
आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और देख सकते हैं बहुत सारी डिफरेंट प्लेलिस्ट में डिफरेंट वीडियोस। जैसे कि मैं आपको यहाँ बता दूं कि हमने Top 100 NCERT question की सीरीज़ जो है, जिसमें क्लास वाइज, ये क्लास +2 के लिए सीरीज़ सेपरेट है जिसमें हम बहुत सारे चैप्टर्स कर चुके हैं और अपकमिंग डेज में नेक्स्ट चैप्टर भी कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद एक सीरीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपको मिलती है जो है target HPTET biology section के लिए। इसमें जो है Biology रिलेटेड जितने भी अकॉर्डिंग टू HPTET question जो है वो डाले गए हैं, वो क्लास +1 क्लास +2 के अकॉर्डिंग और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है। एक रिसेंट हमने सीरीज शुरू की है that is target HPTET chemistry section, और इसमें भी इंपॉर्टेंट Chemistry के बेसिक्स जो है वो रहते हैं। एक प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जिसमें बायोमोलिक्यूल हमने जो है वो कंप्लीट किया है, बायोमोलिक्यूल के बेसिक प्लस इसमें सारे नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। ये जो प्लेलिस्ट है इसमें HPTET से रिलेटेड जो नोटिफिकेशन वगैरह होता है उसको हम जो है अपलोड करते हैं। इसके बाद जो है Bio-Booster series आपको मिल जाएगी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिए, जिसमें आपको कुछ टॉपिक्स की ट्रिक्स और हैक्स में मिलेंगे। इसके बाद Biological Classification को हम कंप्लीट कर चुके हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद नोट्स आपको इसमें मिल जाएंगे। क्लास +1 की Top 100 NCERT की सीरीज आपको मिल जाएगी, जिसमें जो है हम काफ़ी ज़्यादा चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं क्लास +1 से भी। Kingdom Animalia के लिए सेपरेट एक वीडियो जो है वो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा।
जिसमें हमने chordata की क्लासेस को अभी डिस्कस नहीं किया है, रेस्ट हमने सारे के सारे फाइलम्स उनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है डिस्कस कर लिए हैं। इसके बाद HPTET की previous year question की सीरीज है, क्लास 9 की biology है, ठीक है। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि इसमें आपको जो है, इसके बाद आप देख सकते हैं क्लास +2 की रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म की जो है वीडियोस आपको मिल जाएंगी, 10th क्लास के सीबीएसई एनसीईआरटी की जो है वीडियोस आपको मिल जाएंगी और ह्यूमन फिजियोलॉजी सेक्शन जो है वो क्लास +1 का डिटेल्स इसमें आपको मिल जाएंगी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। So these are very very important playlist for you. You can go through the channel and watch the different videos. They may be helpful for your examination. Thank you so much for watching. Bye.